हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वाज़त है आपका मायसरजी.com के इस चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त सौरब शुक्ला दोस्तों आप लोग देख रहे हैं पाइथन के इंटर्व्यू कोश्चन्स की सीरीज और इस सीरीज में आज का हमारा कोश्चन है तो दोस्तों इसकी कोड़िंग में आपको करके dripis की बना सकते हैं जनरेटर भी एक तरसे फंक्षन ही होता है पाइथन के अंदर लेकिन उसकी कोडिंग किस तरीके से की जाती है और उसको कैसे use करना है वो पूरा का पूरा code में आपको करके बताऊँगा तो दोस्तों ये पूरा program में बना के बता रहा हूँ आपको Newton School की website पे Newton School एक ऐसा platform आपको provide करते हैं जो कि absolutely free है और आप लोग programming वहीं पर करके वहीं पर run करके देख सकते हैं कैसे इसका मैं demonstration आपको देता हूँ लेकिन ये absolutely free है तो कितना amazing platform है मैं आपको दिखाता हूँ इससे क्या होगा न कि अगर आपके computer पे आप python को install नहीं कर पा रहे हैं या किसी भी दूसरे और भी languages की बात कर लें id install नहीं कर पा रहे हैं compiler install नहीं कर पा रहे हैं setup नहीं कर पा रहे हैं environment कोई भी issue आ रहा है तो आपको चिंदा करने कोई बात नहीं है online आपके पास एक compiler होता है online आपके पास एक id होता है जिसमें बहुत सारी languages का support है और वहीं पर आप coding करके देख सकते हैं चली मैं आपको demonstration देता हूँ ये रहा Newton School की website का landing page जो की आपको मिलेगा newtonschool.co website पे इसका link मैंने description में भी provide किया हुआ है तो आप वहाँ पर check कर लिजेगा simply आपको यहाँ पर sign up करना है एक बार आपको account बनाना जो कि absolutely free है एक बार आपने account बना लिया उसके बाद फिर आपको अपना dashboard दिखाई देने लगता है जो कि कुछ इस तरीके से है जैसा मेरा dashboard है इसमें मैंने create करके रखा है algorithmic playground देखे आपको आपके profile picture के नीचे दो options दिखाई दे रहे होते हैं एक दिखाई दे रहा होता है tracks और एक दिखाई दे रहा होता है playground तो आप playground को select कर लिजे और उसके बाद फिर यहाँ पर मैंने सकते हैं और output आपको यहीं पर console पर दिखाई दे जाएगा तो चलिए इसकी coding हम लोग करते हैं सबसे पहले मेरे को क्या बनाना है मेरे को एक generator बनाना और generator क्या होता है it's a function तो मैं यहाँ पर define कर रहा हूँ और define करते वक्त इसका नाम लिख लेता हूँ प्राइम जनरेटर यह प्राइम जनरेटर यह प्राइम नंबर्स जनरेट करेगा और कितने प्राइम नंबर्स जनरेट करेगा उसके लिए मैंने एक n नाम का variable ले लेता हूँ n numbers यह generate करने वाला है ओके देखे यहाँ पर हम लोग क्या करेगे एक variable और ले लेते हैं जिसका नाम मैं ले लेता हूँ num और इसकी value 2 से start करता हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि सबसे छोटा जो prime number है that is 2 तो हम लोग num के अंदर value रख लेते हैं और उसके बाद में एक loop चलाता हूँ जो तब तक चलेगा जब तक n की value 0 ना हो जाए हम जानते हैं कि 0 को false treat किया जाता है तो जब तक n की value 0 नहीं हो जाएगी तब तक यह चलेगा तो अगर आप 10 prime numbers generate कराना चाहते हैं तो n की value 10 होगी तो यहाँ पर while 10 तो n क्या है non zero number है इसलिए वो condition true होने वाली है non zero value मतलब true zero मतलब false तो यह while की condition शुरुवात में true होने वाली है अब इसके बाद इसके अंदर आते हैं और एक if condition हम लिखते हैं is prime मैं यहाँ पर एक और function बनाऊंगा जिसको यहाँ पर utilize करने वाला हूँ is prime अभी हम बनाएंगे इस function को और इसके अंदर मैं pass कर दूँगा anyone जो की होगा number initially 2 और अगर यह जो इस prime function है यह return करेगा true अगर यह num की value prime number है और अगर num की value prime number नहीं है तो return करेगा false तो यह if condition true हो जाएगी अगर num क्या है prime number है तो यहाँ पर मैं yield को use करूँगा हम जानते हैं generator में हमें yield को use करना होता है यह basically value return ही कर रहा है लेकिन यह function को end नहीं करता है यह function को pause करता है so that कि function वापिस से इसी line के बाद से resume हो सके अगर दुबारा से call होता है तो तो yield keyword है python के अंदर और इसमें मैं number yield कर रहा हूँ यानि कि जो number है अगर prime number है तो वो मैं yield कर रहा हूँ ओके fine अब इसके बाद क्या करना है इसके बाद मुझे n की value को एक decrease कर लेना है क्योंकि यह एक मुझे prime number के counting का भी साभ रखना है मुझे total n prime numbers generate करने थे अब यह prime number एक मिल गया आपको तो n की value को एक decrease कर लेजे तो यह n की value को मैंने decrease कर लिया what next is मुझे इस prime function बनाना पड़ेगा लेकिन एक चीज़ और सोचिए इस prime function अभी हम बना लेते हैं और एक चीज़ और सोचिए कि यहाँ पर num की value को भी मुझे increment करना है क्योंकि अगली बार क्योंकि लूप चलेगा तो अगली बार again same number को check नहीं करना है कि वो prime है कि नहीं है 2 के बाद 3 को देखना है 3 के बाद 4 को देखना है तो num की value को भी मुझे increase करना पड़ेगा तो मैं लिखता हूं num मैं 1 का increment और उसके बाद मैं लिख रहा हूं return तो देखिए return कहां लिख रहा हूं मैं ये loop के बाहर लिख देता हूं return return से क्या होगा ये function end हो जाएगा तो जब ये loop end होगा जब end की value 0 हो जाएगी मतब सारे prime numbers generate हो चुके है तो ये return हो जाएगा और function end हो जाएगा अब मैं बात करता हूं यहाँ पर एक और function की जो की हम बनाने जा रहे हैं जिसका नाम रहेगा is prime और ये इसमें हम check करेंगे कि number prime है की नहीं है तो मैंने लिखा is prime और जो भी number इसमें आएगा उसको मुझे check करना है कि वो prime है की नहीं है simple सा तरीका है मैं एक for loop लगा लेता हूं जिसमें मैंने एक variable ले लिया i in range 2 से लेकर num तक तो मैं जानते हैं 2 से लेकर num माइनस 1 तक ये numbers produce होंगे और अब मैं check करता हूं कि क्या number को divide कर रहा है i completely ये parenthesis लगाना ज़रूरी नहीं है लगा भी देंगे तो कुछ गलत नहीं है और colon अब हम if की body बाग है अगर number किसी से divide हो रहा है तो ये condition true हो गई तो return करवा दो false क्योंकि आप वो prime number नहीं है और अगर वो prime number होगा तो ये loop पूरा चलेगा किसी भी number नहीं से divide नहीं करा होगा तो loop end जब हो जाएगा तो return करा दो true मैंने ये false की spelling में f small लिखा हुआ है इसको capital बनाना पड़ेगा ये हमारा इस prime complete हो चुका है अब हम लोग बात कर लेते हैं इसको call करने की मतलब अब इस program को run भी करना है तो ये functions को call भी करना है तो मैं बाहर code लिख रहा हूँ एक script लिख रहा हूँ इसमें मैं एक variable बनाता हूँ it नाम का और उसमें assign करता हूँ ये generator function को हम call कर लेते हैं prime generator ठीक है और इसमें pass कर देता हूँ let's say 10 ठीक है तो 10 prime numbers ये generate कर देगा और उसके बाद मैं लिख रहा हूँ for element in it ठीक है और print करवा दूँगा e की value को और हर value के बाद ये print क्योंकि by default line change करता है मैं इसमें end symbol space कर देता हूँ ठीक है अब देखें ये पहले 10 prime numbers generate करने वाला है generator कैसे use होता है हमने generator function को call करा generator function return करता है iterator object तो वो iterator object है it तो it क्योंकि iterator object है इस पर हम for loop लगा सकते हैं तो ये उतनी बार चलेगा जितनी बार generator के elements generate हो रहे हैं मतलग कितने elements generate हो रहे हैं 10 elements generate हो रहे हैं हमने n की value 10 provide करी हो यह चलीए इसको run करके दिखते हैं यह मैंने run किया देखें output क्या आ रहा है नीचे आप देख सकते है output चीके यह जो 1 दिख रहा है this is not output यह line number है और यह उसके आगे output है 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 they are all prime numbers आप यहाँ पर अगर 10 की जगे suppose करो आपने लिखा होता 50 तो 50 prime numbers आप generate कर रहे होते हैं तो देखें आप first 50 prime numbers इसमें generate हो जाएंगे यह देखें यह first 50 prime numbers है horizontal scroll हो रहा है यह एक बार फिर मैं इसको run करता हूँ इस बार मैं 20 prime numbers generate करना चाहता हूँ यह मैंने run किया आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे पहले 20 prime numbers दिखाई दे रहे हैं तो इस तरीके से हम generator बना सकते हैं तो दोस्तों है ना बिल्कुल platform यहाँ पर आपको किसी भी ID की जरूद नहीं पड़ती है आप यहाँ पर बड़ी आसानी से coding कर सकते हैं तो इसमें केवल python की नहीं आप बहुत सारी programming languages में coding कर सकते हैं और उसका code run करके देख सकते हैं तो यह बड़ा cool environment है और उन लोग के लिए help हो गई जो अपने computer पर ID को setup नहीं कर पा रहे हैं किसी भी particular language में तो यहाँ पर आके free में वो coding कर सकते हैं दोस्तों अब मैं एक जरूरी announcement कर रहा हूँ ध्यान से इस चीज़ को सुन लीजेगा Newton School जिनके साथ collaboration में हम यह Python के interview questions के series आप तक पहुँचा रहे हैं वो लोग 15 अगस्ट 2020 और 16 अगस्ट 2020 यानि 15 और 16 अगस्ट को एक event लेकर आ रहे हैं और इसमें आपको participate करना है मैं आपको इस event के बारे में बताता हूँ कि इस event में Microsoft, Google, Flipkart, Facebook जैसी बड़ी-बड़ी companies से लोग आ रहे हैं जो आप सबको guide करेंगे कि किस तरीके से इन companies में entry ली जाती है ये लोग आपके questions के answer भी देंगे और दोस्तों यही नहीं यहाँ पर एक python की workshop भी कंटक्ट होने वाली है और साथ में एक coating contest भी होने वाला है जिसमें आप cash prize जीच सकते हैं और साथ में आपको मिलेंगे certificate मैं भी आपको इस event में दिखूंगा और software industry की बारे में कुछ जानकरिया दूँगा तो आज ही registration करें registration link इस video के description section में मौजूद है तो अगर ये video पसंद आया है तो please इसको like करिए जितना जादा हो सकता है इसको share करिए और अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe कर लिजे आज के लिए तना ही thank you goodbye